Hi friends, welcome to my YouTube channel Vinay computer academy. My name is Vinay Kumar. Friends, आज के वीडियो में हम लोग msword में फार्मूला को पढ़ेंगे। इसके पहले के वीडियो में कुछ फार्मूला देखे थे। आज के वीडियो में हम लोग logical function को पढ़ेंगे। तो हम लोग देखते हैं कि कहाँ तक पढ़े थे। इसके पहले पढ़े थे सम प्रोडक्ट। इसके पहले के जितने भी फार्मूले थे सब हम कैसे अप्लाई करना है उसको हम पढ़ चुके थे। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे logical function. Logical function होता क्या है। जो भी लोग इसके पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो Play List में जा कर के या फिर डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक दे दिए हैं, वहाँ पर आप क्लिक करके इसके पहले के वीडियो को देख सकते हैं। यह जो आज का वीडियो है यह बहुत इम्पॉर्टेंट है, यानी कि वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसको जो है आप अच्छे से समझ लीजिएगा। एक बार में नहीं समझ में आएगा तो रिपीट करके देख लेंगे तो ज़रूर समझ में आ जाएगा। इसलिए कि आज जो भी हम फार्मूले को बताएंगे वो सब नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि आगे जो है इन्हीं सभी फार्मूला को हम यूज करेंगे। जैसे हमको पेरोल बनाना हो गया, क्लास लिस्ट बनाना हो गया, तो यही सब फार्मूला हमारा यूज होगा। तो आज आप क्या करिएगा कि इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। तो logical function में क्या है, this category of function returns logical value, या logical वैल्यू देता है। logical वैल्यू क्या देगा, या तो true देगा या फिर false देगा। There are following types of logical function. इतने प्रकार के ये सब हमारे क्या हैं, logical function है। कौन कौन से हैं, and, or, not, if, true, false. तो पहला है, पहला फार्मूला and. And क्या करता है, this function return true when all logical expression are true. True कब आएगा कि जब when all logical, यानी कि जब सभी लॉजिकल हमारे true होंगे तब रिजल्ट हमारा true आएगा। In addition return false if any one logical. False कब आएगा, जब कोई एक लॉजिक हमारा क्या होगा, गलत होगा, तब हमारा रिजल्ट false आ जाएगा। यानी कि कहने का मतलब यह है कि हमने जो भी लॉजिक दिया है या फिर जो भी कंडीशन हम दिए हैं, अगर उस कंडीशन में से कोई एक भी कंडीशन हमारा गलत होता है तो रिजल्ट हमारा false आ जाएगा। अगर सब कंडीशन या सब लॉजिक जितने भी जितने भी टाइप्स के हम दिए हैं लॉजिक और कंडीशन, अगर सब सही होते हैं तो हमारा रिजल्ट true आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अब आप लोग ये देखिएगा कि हम सही बोल रहे हैं, कितना सही बोल रहे हैं, कितना गलत। तो पहला है सिक्स ग्रेटर देन फोर। अब आप ये बताइए कि हम ये सही बोल रहे हैं कि गलत। हम कह रहे हैं छः जो है चार से बड़ा है, सिक्स ग्रेटर देन फोर, छः जो है चार से बड़ा है, तो यह सही है कंडीशन। नेक्स्ट कंडीशन या फिर next logic, eight less than three, यानी कि कह रहे हैं कि आठ जो है तीन से छोटा है, तो ये हम गलत बोल रहे हैं। नेक्स्ट है फाइव ग्रेटर देन नाइन, कह रहे हैं कि पाँच जो है नौ से बड़ा है, तो यह भी हम गलत बोल रहे हैं। तो इसके अंदर हमने तीन कंडीशन दिया और इस तीन कंडीशन में से, थ्री कंडीशंस में से एक कंडीशन सही है। तो हम ये बताए थे कि अभी इसमें एंड वाले में ये होता है कि जितने भी आप कंडीशन दिए हैं, अगर सभी कंडीशन, सभी लॉजिक आपके true हैं तभी आपका रिजल्ट true आएगा। इसमें false इसलिए आया क्योंकि इसमें बस एक सही है और दो गलत है। true कब होगा? जब सब सही होंगे। इसमें देखिए सिक्स ग्रेटर देन फोर, कह रहे हैं कि छः जो है चार से बड़ा है, तो यह सही है। Next eight greater than three, eight जो है तीन से बड़ा है, यह भी सही है। फाइव लेस देन नाइन, यानी फाइव जो है नाइन से छोटा है, यानी कि ये जितने भी हम कंडीशन दिए हैं ये सब यहाँ पर सही हैं, इसलिए हमारा रिजल्ट क्या आया है, true आया है। तो ये एंड आपको समझ में आ गया होगा। अगर हम इसी को करके दिखाएं तो सबसे पहले हम ओपन कर लेते हैं MS Excel. MS Excel को ओपन करने के लिए यहाँ पर आप जाइए स्टार्ट मेनू में, यहाँ पर आप क्लिक करिए। इसके बाद Microsoft Excel, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो MS Excel का विंडो ओपन हो जाएगा। हम थोड़ा सा जूम करेंगे जिससे कि फार्मूला आपको इजी तरीके से दिखाई दे। तो पहला क्या था, six greater than four, eight less than three, या फिर कोई भी ऐसे ही हम ले लेते हैं। आपको सबसे पहले लगाना है इक्वल और फार्मूला यूज करना है एंड, ए एन डी। इसके बाद ब्रैकेट दीजिए, ब्रैकेट में आप लॉजिक दीजिए, लॉजिक दे सकते हैं या फिर कंडीशन बोल सकते हैं। जैसे लॉजिक हम दे रहे हैं सिक्स ग्रेटर देन फोर, करें छः जो है चार से बड़ा है, comma seven greater than three, सात जो है तीन से बड़ा है, यह भी सही है, comma eight less than five, आठ जो है पाँच से छोटा है, या हम गलत बोल रहे हैं। तो यह जो हम कंडीशन दिए हैं, जूम करके अगर हम आपको दिखाएं, तो यहाँ पे रिजल्ट हमारा देखिए false आया है। तो इस फार्मूले में अगर हम आपको दिखाएं तो equal and six greater than four करें, छः जो है चार से बड़ा है, सेवन ग्रेटर देन थ्री, सात जो है तीन से बड़ा है, एट लेस देन फाइव, आठ जो है पाँच से छोटा है। तो इसमें हमने तीन कंडीशन दिया, तीन कंडीशन में दो कंडीशन हमारे सही हैं और एक कंडीशन गलत है। तो and का फार्मूला ये कहता है कि अगर आप जितने भी कंडीशन दिए हैं, अगर सभी कंडीशन सभी लॉजिक आपके सही हैं तो रिजल्ट आपका true आ जाएगा। अगर उसमें से कोई एक भी लॉजिक आपका false आता है तो रिजल्ट आपका false आ जाएगा। कीबोर्ड से इंटर बटन आप प्रेस करिए तो रिजल्ट हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखिए false. अब नेक्स्ट, अब अगर इसमें से equal A N D and bracket में हम टाइप कर दिए सेवन ग्रेटर देन थ्री, सात जो है तीन से बड़ा है, नाइन ग्रेटर देन फोर, नौ जो है चार से बड़ा है, comma four less than nine, चार जो है नौ से छोटा है। तो इसमें जितने भी हम कंडीशन दिए हैं वो सब हमारे कंडीशन सही हैं। जब सही है तो रिजल्ट हमारा true आएगा। इसमें false क्यों आ गया देख लेते हैं एक बार। सेवन ग्रेटर देन थ्री, सात तीन से बड़ा है, नाइन ग्रेटर देन फोर, नौ जो है चार से बड़ा है, और four less than four less than nine, चार जो है नौ से छोटा है। अब जा कर के हमारा सही हुआ तो रिजल्ट हमारा इस तरह से true आ जाएगा। ये तो था and का। अब हम लोग पढ़ेंगे और, ओ आर। और क्या कहता है, ये, ये फार्मूला क्या वर्क करता है, this function return true when any one logical expression are true. इसमें true कब होगा, जब कोई एक लॉजिक हमारा क्या होगा, true होगा, तब रिजल्ट हमारा true आ जाएगा। false कब होगा, in addition return false if all logical expression are false. जब सभी लॉजिक हमारे क्या होंगे, false होंगे, तो रिजल्ट हमारा क्या आ जाएगा, false आ जाएगा। यानी कि कहने का मतलब हम जितने भी ब्रैकेट्स के अंदर, ब्रैकेट के अंदर जितने भी हमने लॉजिक दिए हैं, अगर उस लॉजिक में से कोई एक लॉजिक हमारा सही हो जाता है तो रिजल्ट हमारा true आ जाएगा। और false कब होगा, जब सभी लॉजिक हमारे false होंगे तब रिजल्ट हमारा false हो जाएगा। कैसे देखते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल के द्वारा।
पहला कंडीशन या पहला लॉजिक हमने इक्वल और फार्मूला लगाइए, उसके बाद ब्रैकेट में आप लिखिए सिक्स ग्रेटर देन फोर, छः जो है चार से बड़ा है, या तो सही है। एट लेस देन थ्री, आठ जो है तीन से छोटा है, यह गलत है। नेक्स्ट फाइव ग्रेटर देन नाइन, पाँच जो है नौ से बड़ा है, यह भी गलत है। तो इसके अंदर हम तीन कंडीशन दिए हैं और इस तीन कंडीशन में से एक कंडीशन हमारा सही है। तो और यह कहता है कि अगर जितने भी आप कंडीशन या फिर जितने भी लॉजिक दिए हैं उसमें से कोई एक अगर आपका सही है तो रिजल्ट आपका true आ जाएगा। false कब होगा? जब सभी false होंगे। जैसे सिक्स लेस देन फोर, छः जो है चार से छोटा है, यह गलत है। एट लेस देन थ्री, आठ जो है तीन से छोटा है, यह भी गलत है। फाइव ग्रेटर देन नाइन, पाँच जो है नौ से बड़ा है, यह भी गलत है। तो जितने भी हमारे लॉजिक हैं सब गलत हैं, इसलिए रिजल्ट हमारा false आया है। जैसे अगर हम एक्सेल में करके दिखाएं आपको, आपको लगाना है इक्वल, फार्मूले में लिखना है और ब्रैकेट में हम लिखते हैं सेवन ग्रेटर देन फोर, सात जो है चार से बड़ा है, comma five less than three, sorry five less than three, पाँच जो है तीन से छोटा है, या गलत है, comma nine less than twelve, नौ जो है बारह से छोटा है, यह भी सही है। तो इसके अंदर जैसे हम बोलें कि सेवन ग्रेटर देन फोर, सात चार से बड़ा है, फाइव लेस देन थ्री, पाँच जो है तीन से छोटा है, यह भी हमारा सही है, सॉरी ये हमारा गलत है। फाइव लेस देन थ्री, पाँच जो है तीन से छोटा है, यह गलत है। Nine greater than twelve, nine less than twelve, नौ जो है बारह से छोटा है। तो इसमें जितने भी हम कंडीशन दिए हैं, जितने भी लॉजिक दिए हैं, इसमें से दो लॉजिक हमारे सही हैं, एक लॉजिक गलत है। तो रिजल्ट क्या आएगा? रिजल्ट हमारा true आएगा। कहने का मतलब कि जितने भी कंडीशन दिए हैं अगर उसमें से कोई एक भी सही हो रहा है तो रिजल्ट हमारा true हो जाएगा। इसमें तो दो दो सही हैं, अगर सब सही है तो भी हमारा true आएगा। इंटर करिए तो देखिए रिजल्ट हमारा क्या आ जाएगा, true. false कब होगा? जब सभी कंडीशन हमारे क्या होंगे, false होंगे। जैसे सेवन लेस देन सेवन लेस देन फोर, सात जो है चार से छोटा है तो गलत लिख दिए। फाइव लेस देन थ्री, पाँच जो है तीन से छोटा है, ये तो गलत है। और नाइन लेस देन ट्वेल्व, इसको हम कर दे रहे हैं नाइन ग्रेटर देन ट्वेल्व, नौ जो है बारह से बड़ा है। तो अब हम इसमें जितने भी कंडीशन लिखे हैं, जितने भी लॉजिक लिखे हैं, सब गलत लिखे हैं, सब false लिखे हैं, तो इसलिए रिजल्ट हमारा false आ जाएगा। अब आते हैं तो इसमें हम दो पढ़े, एक तो पढ़े and और दूसरा पढ़े और। तो and में क्या है, इसमें सही होने के लिए सब लॉजिक हमारे सही होने चाहिए। अगर कोई एक लॉजिक हमारा गलत हो जाता है तो रिजल्ट हमारा false आ जाएगा। और में क्या है, इसमें सही होने के लिए कोई एक भी अगर आपका लॉजिक सही हो जाता है तो रिजल्ट आपका true आ जाएगा। और अगर इसमें से false कब आएगा, जब सभी हम सभी हमारे कंडीशंस फॉल false होंगे, सभी लॉजिक false होंगे, तब रिजल्ट हमारा false आ जाएगा। इसके बाद not, not क्या करता है, इट रिवर्सेज logical वैल्यू, यानी कि यह रिवर्स देता है, जैसे true को false, false को true. जैसे हम कह रहे हैं इक्वल not लगाइए, सिक्स ग्रेटर देन फोर, कह रहे हैं कि छः जो है चार से बड़ा है, हम तो सही बोल रहे हैं, लेकिन ये कहे कि नहीं ये हम, हम आप गलत बोल रहे हैं, यानी कि रिजल्ट आप क्या आएगा, false आ जाएगा। इसके बाद जैसे हम करके दिखाएं इसको, इक्वल not and ब्रैकेट में कंडीशन दिए एट ग्रेटर देन फोर, कह रहे हैं कि आठ जो है चार से बड़ा है, हम तो सही बोल रहे हैं, लेकिन ये false बताएगा इस तरह से। अगर हम इसी को false कर दिए, यानी कि इक्वल not ब्रैकेट में एट लेस देन फोर, आठ जो है चार से छोटा है, हम गलत बोल रहे हैं, लेकिन रिजल्ट हमारा true आएगा, यानी कि इस तरह से, यानी कि false को true, true को false, यह बताता है and का फार्मूला। इसके बाद तो हम and पढ़ लिए, और पढ़ लिए, not पढ़ लिए। अब इस तरह से अगर not का नेक्स्ट एग्जांपल हम देखें तो यहाँ पे इक्वल not and and का भी फार्मूला यूज हुआ है। तो and का फार्मूला क्या करेगा, true कब होगा? जब सभी लॉजिक हमारे true होंगे तब हमारा रिजल्ट true आ जाएगा। जैसे इसमें कह रहे हैं छः चार से बड़ा है, सिक्स ग्रेटर देन फोर, छः जो है चार से बड़ा है या सही है। एट ग्रेटर देन थ्री, आठ जो है तीन से बड़ा है यह भी सही है। एंड फाइव ग्रेटर देन नाइन, कह रहे हैं पाँच जो है नौ से छोट, पाँच जो है नौ से बड़ा है, तो यह गलत हम बोल रहे हैं। तो यानी कि अगर and के फार्मूले के अकॉर्डिंग हम देखें तो हमने तीन कंडीशन दिए हैं, इसमें तीन कंडीशन में से एक कंडीशन गलत है। तो अगर and का फार्मूला हम लगाएंगे, true कब होगा? जब सभी हमारे लॉजिक true होंगे तब रिजल्ट true होगा। इसमें क्या है, एक लॉजिक हमारा false है, इसलिए रिजल्ट हमारा false आ जाएगा। तो and के अकॉर्डिंग ये तो रिजल्ट हमारा false आ जाएगा, लेकिन इसके पहले हमने not का फार्मूला लगाया है। not क्या करता है, false को true और true को false, इसलिए यहाँ पर तो रिजल्ट हमारा false आ गया। false के बाद जब ये not लगा है तो not जो है false को true में कन्वर्ट कर देगा इस तरह से, इसलिए रिजल्ट यहाँ पर हमारा true आया है। इसके बाद मोस्ट पावरफुल फार्मूला, देखने में तो बहुत छोटा है लेकिन यह बहुत पावरफुल है, मैक्सिमम जगह पे हम इसका यूज करेंगे, if का फार्मूला। तो if को जो है हम अच्छे तरीके से समझते हैं। तो इसमें जो है if, तो यह जो if है यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एक कंडीशन देंगे। अगर यह कंडीशन हमारा सही है तो इसके दो ही रिजल्ट हो सकते हैं। अगर कंडीशन सही है तो रिजल्ट हमारा true आ सकता है, अगर कंडीशन हमारा गलत है तो रिजल्ट हमारा false आ सकता है। तो बस दो ही रिजल्ट होंगे, या तो सही होगा या तो गलत होगा। अब यह कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर यह कंडीशन आपका सही है तो ए वाला यानी कि true वाला हमारा वर्क करेगा, अगर यह कंडीशन हमारा गलत है तो हमारा false वाला कंडीशन, हमारा false वाला रिजल्ट आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम कंडीशन दिए हैं कि 12 ग्रेटर देन 8, यानी कि 12 जो है 8 से बड़ा है, यह तो हमारा कंडीशन सही है, 12 जो है 8 से बड़ा है, यह कंडीशन सही है। जब यह कंडीशन सही है तो ये true वाला वर्क करेगा। जो पहला कॉमा के बाद हम लिखे हैं ये हमारा true वाला है, यानी कि ये वाला एक्सप्रेशन। तो true में हमने क्या लिखा है, थ्री इंटू फाइव, यानी कि थ्री इंटू फाइव अगर हम करेंगे तो हमारा फिफ्टीन आ जाएगा।
यानी कि तीन पचे पंद्रह हमारा यहाँ पर आ गया। अब नेक्स्ट में देखते हैं कि इस कंडीशन को हम गलत कर दिए। इसमें क्या लिखे हैं, ट्वेल्व लेस देन एट, यानी कि बारह जो है आठ से छोटा है, तो ये हम गलत बोल रहे हैं, यानी कि यह जो कंडीशन हम लिखे हैं यह गलत है। जब यह गलत है तो यानी कि जब यह false है तो हमारा false वाला रिजल्ट आएगा, यानी कि फाइव इंटू सिक्स करेंगे तो हमारा थर्टी आ जाएगा, यानी पाँच छः के तीस, इस तरह से ये तो कैलकुलेट होकर के आएगा। अगर हम रिजल्ट में और कुछ देना चाहें तो रिजल्ट में और कुछ दे सकते हैं, जैसे कि अगर यह हमारा सही होगा तो ये लिख करके आए, अगर कुछ लिख करके आए कोई वर्ड तो उसको हम डबल कोट में लिखते हैं इस तरह से। इस तरह से हम किस में लिखेंगे, डबल कोट में। अब यहाँ पर राम कैसे आया, तो ट्वेल्व ग्रेटर देन एट कह रहे हैं कि बारह जो है आठ से बड़ा है, सही बोल रहे हैं, इसलिए पहला वाला आएगा, यानी कि राम लिख करके आएगा। अगर, अगर यही हम गलत कर दें, ट्वेल्व लेस देन एट कर दें, तब ये हमारा क्या आ जाएगा, श्याम लिख करके आ जाएगा। तो जैसे अगर हम इसमें करके दिखाएं एक्सेल में, इक्वल if ब्रैकेट में ट्वेल्व ग्रेटर देन एट तो कॉमा, अब इसके दो रिजल्ट हम देंगे। पहला रिजल्ट थ्री इंटू फाइव, स्टार का आप साइन लगाइए, वो मल्टीप्लाई का साइन होता है, जैसे कि इसके पहले के वीडियो में हमने बताया था, एंड कॉमा फोर इंटू फाइव, ये false वाला कंडीशन है। तो यह अगर हमारा सही होगा तो पहला आएगा, यानी कि ट्वेल्व ग्रेटर देन एट, बारह जो है आठ से बड़ा है या सही है, इसलिए हमारा पहला वाला पहला वर्क करेगा, यानी थ्री इंटू फाइव यानी कि तीन पचे पंद्रह। अब यहाँ पे देखिए पंद्रह आ गया। अब अगर यहाँ पे फार्मूला बार में जा करके हम इसको लेस देन कर दिए, लेस देन ट्वेल्व लेस देन एट, यानी कि बारह जो है आठ से छोटा है, तब ये हमारा false वाला वर्क करेगा, यानी कि फोर इंटू फाइव यानी चार पचे बीस। अब हमारा रिजल्ट ट्वेंटी आ जाएगा इस तरह से। अगर हम कुछ लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं, जैसे इक्वल if ब्रैकेट में ट्वेल्व ग्रेटर देन एट, अगर यह कंडीशन सही है तो लिख करके आए राम, कॉमा, फिर डबल कोट में अगर गलत है तो लिख करके आए श्याम, ब्रैकेट क्लोज करिए। अब यह हमारा जो कंडीशन है यह सही है, इसलिए राम लिख करके आएगा। देखिए इस तरह से रिजल्ट में हमारा आ जाएगा राम। अगर हम फार्मूला बार में जा करके इसको हम लेस देन कर दें, अब यह गलत हो गया, यानी कि ट्वेल्व लेस देन एट, बारह जो है आठ से छोटा है, तब ये हमारा false वाला आ जाएगा, यानी कि श्याम लिख करके आ जाएगा इस तरह से।
तो हमने इन सभी फार्मूले को देख लिए कि अभी हम क्या देखिए, logical function जो हम कंडीशन दे रहे थे उसके अकॉर्डिंग हमारा रिजल्ट आ रहा था। अब इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे पेरोल सिस्टम, यानी कि पेरोल कैसे बनाया जाता है। तो यह कब समझ में आएगा, जब ये सब फार्मूले आपको समझ में आ जाएंगे तब आपको नेक्स्ट वीडियो भी समझ में आएगा। इसमें सबसे ज़्यादा यूज होने वाला फार्मूला है इफ़। वैसे तो इसमें सभी इम्पोर्टेंट हैं, तो आपको सभी को समझना है, इसलिए कि ये सभी यूज होंगे। एंड और not, if, ये सब क्या होगा, यूज होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में इन सभी फार्मूले को अप्लाई करना सीखेंगे कि कैसे अप्लाई किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपको समझ में आया हो, तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, take care, bye bye.